सो हे हेलो इन्वेस्टर्स, आपका KAMAI INVESTOR के चैनल पर स्वागत है। आज हम बात करेंगे डिक्सन टेक्नोलॉजीज़ के क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स और टारगेट्स हैं इन द अपकमिंग टाइम, और बात करेंगे क्या सपोर्ट रेजिस्टेंस बहुत ही इंपॉर्टेंटली वर्क करेगा प्रीवियस टाइम से। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था वैसा ही हमें कुछ देखने को भी मिला है स्टॉक के अंदर। ना अगर हम बात करें स्टॉक में जिस तरीके के मूवमेंट्स हमें देखने को मिल रहे हैं वो टोटली एक तरीके से हमें थोड़ा सा चिंतित करने वाले हैं। यहाँ पर आप देखेंगे एक बहुत ही बड़ी कैंडल बनी, कैंडल्स के फॉर्मेशन के बाद हमें ऐसा लगा कि यहाँ पे एक ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, बट वहीं से हमें इसमें एग्जैक्टली वापसी देखने को भी मिल गई। नाउ मैंने जो बताया था आपको कि यार अगर हमें four three six seven point forty five rupees के बाद एक ब्रेकआउट देखने को मिलता है जिसमें ये वाली कैंडल, ये वाली लाइन को टच ना करते हुए एक कैंडल बनती है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो रेड कैंडल बनी इस ग्रीन के बाद यहाँ पर इसने टोटली इसको टच किया और एक रेड कैंडल की जगह अगर ग्रीन कैंडल बनती और वो इसको टच ना करती तो हम उस साइड में बाइंग साइड जाते और अच्छे खासे टारगेट्स भी हमें देखने को मिल जाते, बट वैसा नहीं हुआ। यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स को फंसाया गया एज अ स्टॉक में जो हमें ब्रेकआउट दिखाते हुए और बाद में वो लोग फंसे और गिरावट भी हमें देखने को मिल गई। ना बात करें क्या है इसके इंपॉर्टेंट लेवल और टारगेट्स, और जिस तरीके से हम देख रहे हैं स्टॉक को उससे हमें ये समझ में आता है कि स्टॉक में अब गिरावट यहाँ से हल्की सी आपको कंटिन्यू देखने को मिल सकती है। ना अगर आप देखेंगे एग्जैक्टली हमें फोर थ्री डबल ज़ीरो के पास एक कंसोलिडेशन बेस बना हुआ है, यहाँ पे आप ये देख सकते हैं। यहाँ से स्टॉक नीचे आया, अपसाइड ट्रेंड हल्का सा दिखाया, वहाँ से गिरावट कंटिन्यू हुई, फिर अपसाइड गया, यहाँ से हमें लगा कि यहाँ पे हमें रिवर्सल देखने को मिल जाएगा, बट वैसा नहीं हुआ और दोबारा से डाउन ट्रेंड इसने बना लिया है। बट आप एक चीज़ समझेंगे कि हमें वॉल्यूम यहाँ पर बिल्कुल भी देखने को नहीं मिल रहा है। सो अगर स्टॉक ने इतनी बड़ी कैंडल का फॉर्मेशन किया था तो कुछ ना कुछ उसके पीछे रीजंस भी थे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, न्यूज़ उस टाइम पर आई थी कि कंपनी का वर्किंग प्रोसेस है और जो मैनेजमेंट है वो उसके तरफ से कोई ऑर्डर्स वगैरह का था। सो उसके बाद से स्टॉक में हमें मूवमेंट मिला, वहाँ से यहाँ पर गिरावट। सो ये कहीं ना कहीं हम देख सकते हैं कि रिटेल इन्वेस्टर को फंसाने की ट्रिक है। यहाँ से आपको गिरावट हल्की सी और देखने को मिलेगी around around four three double zero के पास। फोर थ्री डबल जीरो से नीचे अगर स्टॉक जाता है तो हमें सेलिंग प्रेशर बनता हुआ दिखेगा, otherwise four three zero zero के ऊपर है तब तक हम इसमें सेफ जोन में हैं, डरने की कोई भी बात नहीं है। फोर थ्री डबल जीरो के ऊपर जब भी ये स्टॉक है अभी के टाइम पर। बाकी फोर टू वन फाइव का हमारे पास नेक्स्ट सपोर्ट है, उधर तक जाने का मुझे नहीं लगता कि चांसेस हैं स्टॉक का, बिकॉज यहीं से ही अगर स्टॉक में वापसी आनी होगी तो यहीं से ही आ जाएगी, अदरवाइज स्टॉक सेलिंग प्रेशर बनाते हुए इसको भी ब्रेक करने की कोशिश करेगा in the upcoming time. So उस टाइम की बात बाद में करेंगे, फिलहाल की अगर मैं बात करूँ तो फोर थ्री डबल जीरो के ऊपर अगर ये स्टॉक है आप सेफ जोन में हैं, आप इसमें बने रहने की सलाह रहेगी, होल्डिंग बना कर रखें। अदरवाइज इसके नीचे जाता है देन आप इसमें सेलिंग की सोच सकते हैं। बाकी बाइंग की अपॉर्चुनिटी फिलहाल स्टॉक में नहीं है, बाइंग के अपॉर्चुनिटी बनाएंगे जब यहाँ से ब्रेकआउट मिलेगा और एक कैंडल बनेगी जो इस लाइन को टच ना करे, देन हम एक बाइंग अपॉर्चुनिटी भी बनाएंगे स्टॉक के अंदर। धन्यवाद, वीडियो को पसंद है लाइक और subscribe to my channel for more updates.